नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सातवें रोजगार मेले में सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को जॉइनिंग लेटर सौंपा। देश में 20 से भी ज्यादा राज्यों में 44 जगहों पर इसका आयोजन किया गया। पीएम मोदी सुबह साढ़े दस बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस कार्यक्रम से जुड़े। पीएम मोदी ने नौकरी पाने वाले युवाओं से कहा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आज ही के दिन संविधान सभा ने तिरंगे के डिजाइन को फाइनल किया था। आज के दिन आपको नौकरी मिलना प्रेरणादायक बात है। सरकारी नौकरी में रहते हुए आपको हमेशा ये कोशिश करनी है कि तिरंगे की आन बान शान में कोई आंच ना आए। इस मौके पर पीएम मोदी ने देश के बैंकिंग सेक्टर पर भी बात की। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार में फोन बैंकिंग घोटाला हुआ था, जिससे बैंकिंग सेक्टर की कमर टूट गई थी। 2014 में हमने बैंकिंग इंडस्ट्री को फिर खड़ा करने की कोशिश शुरू की और आज भारत का बैंकिंग सिस्टम दुनिया के सबसे मजबूत सिस्टम में गिना जाता है। 22 अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री ने रोजगार मेले का पहला फेज शुरू किया था। तब पीएम ने कहा था, हमारा लक्ष्य देश के युवाओं को 2023 के अंत तक 10 लाख सरकारी नौकरियां देना है। पीएम ने पिछले 8 महीनों में 6 रोजगार मेलों में 4,33,000 से ज्यादा लोगों को जॉइनिंग लेटर दिए हैं। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि आज भारत उन देशों में शामिल है जहां बैंकिंग इंडस्ट्री सबसे मजबूत मानी जाती है, लेकिन 9 साल पहले ऐसे हालत नहीं थे। पिछली सरकार के दौरान हमारे बैंकिंग क्षेत्र ने बड़े पैमाने पर विनाश देखा है। आज हम डिजिटल लेन देन करने में सक्षम हैं, लेकिन 9 साल पहले जो सरकार थी उस दौरान फोन बैंकिंग 140 करोड़ लोगों के लिए नहीं थी। उन्होंने कहा कि जो लोग एक खास परिवार के करीबी थे वो बैंकों को फोन करते थे और उन्हें हजारों करोड़ों रुपए के लोन मिल जाते थे। ये लोन कभी चुकाए नहीं जाते थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।